क्या वेब सिरीज की कौपी बेचना या फिर वेब सिरीज देखना गुना है और क्या इसके लिए मौत या जीवन कारवास की सजा मुकर्रर की जा सकती है जी हाँ, अगर आप उत्तर कोरिया में हैं तो ऐसा मुम्किन है उत्तर कोरियाई नागरिकों में दहशत का माहूल है हाल ही में यहाँ एक शक्स को सिर्फ इसलिए मौत की सजा सुनाई गई क्योंकि वो वेब सिरीज की चोरी कौपी बेच रहा था इतना ही नहीं वेब सिरीज के लिए फ्लैश ड्राइव खरीदने के आरोप में एक छात्र को उम्र कैद की सजा सुना दी गई दरसल ये ताना शाही फर्मान साउथ कोरियन वेब सिरीज स्कुट गेम को लेकर है आनलाइन स्ट्रीमिंग प्लैटफॉर्म नेटफलिक्स पर धमाल मचाने वाली साउथ कोरियन वेब सिरीज स्कुट गेम अपनी स्टोरी को लेकर खूब चर्चा में हैं दर्शकु ने स्कुट गेम को खुब पसंद किया और ये कुछ समय के लिए नेटफलिक्स पर सबसे ज़्यादा देखी गई सीरीज बन गई थी लेकिन साउथ कोरियन गेम होने की वज़े से उत्तर कोरिया में इस पर बवाल हो गया ताना शा कीम जोंग उनके लिए किसी को भी छोटी सी गलती पर मौत की सजा दे देना कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन जब बास संकी ताना शा के कट्टर दुश्मन और पडोसी देश साउथ कोरिया की आती है तो मामला और ज्यादा बिगड़ जाता है आपको बता दें कि साउथ कोरिया में बनी फिल्मे और वेब सिरीज नौर्थ कोरिया में बैन है इससे जुड़ी सामागरी भी बेचना अपराद माना जाता है ताना शा सरकार ने वेब सिरीज की कौपी बेचने वाले शक्स को मौत की सजा सुनाई है उसे कथी तोर पर गोलियों से भून दिया जाएगा इसके अलावा जिनों ने स्क्विड गेम को चोरी चिपे देखा है उन्हें भी उम्रकायत की सजा और कड़ी महनत की सजा सुनाई गई है स्क्विड गेम ने अपनी बहतरीन कहानी से पूरी दुनिया में लोग प्रियता हासिल की महीं नौर्थ कोरिया के लोग भी इसे देखने के लिए अपनी जान जोखिम में डालने लगे 9 एपिसोड की वेब सिरीज में भी मौत का खेल ही दिखाया गया है फिलाल इस वीडियो में इतना ही अस वीडियो को आखर तक देखने के लिए आपका दिल से शुक्रिया ऐसी तमाम जानकारियों के लिए फॉलो करते रहें TV9 डिजिटल भारत वर्ष देश बनता है अपने नागरिकों से ऐसे नागरिक जो अधिकार के साथ करतव्य पर भी ध्यान दे जो सच्चाई का आधर करे लेकिन असत्य से लड़ना भी सीखे जो सिर्फ जानकार न बने बलकि जागरुक भी रहे इस काम में TV9 डिजिटल है आपका मददकार लगातार ताकि आप भीड का हिस्सा न बने बलकि रह दिखाएं भीड को देखते रहिए TV9 डिजिटल